है एलो स्टुडेंट्स आप सभीका एकाउंट एंसे की कलास में स्वागत है हम कर रहे थे बिजनेंस को और पिछले पार्ट पी हमने थ्री बिजनेंस टांजेक्शिंश को डि्षकाश कर लिया था अब देखते हैं एंचले नमपर फोर आपने मेरे साथ साथ इसको अपनी कॉपी में नोट करते चलना है तो ट्रांजेक्शन फोर है गुड्स कि रिटर्ण तो सबसे पहले आपको ये ट्रांजेक्शन समझाने चाहिए तो आपने कह किया गुड्स रिटर्न कर दी बापिस कर दी और जो एमाउंट है वो दिया है 4000 रिटीर तो इसका मतरब आप बापीस क्योंकि वो आपको जो समान जो आया था वापको पसंद नहीं आया या वह समान कहीता ख्राब था जिसका आप नेंके कर दी बापिस कर दी तो अग्षा किया था ङुदे है तो एक साओंट आज्याएगा परूचे परचेज रिटर्ण एकाउंट आ जाएगा या इसी को ही हम लिखते हैं किस नाम से आपको बताया था रिटर्ण आउटवार्ड एकाउंट भी हम इसको लिखते हैं तो एक तो यह आएगा और दूसरा जब हम समान को बापिस करेंगी तो जब हमने समान खरिदा था तो यह जो ट्राइब को देखने से लगा रहा है पता कि हमारी जो लगर हो लेगा नगत हुई थी तो आप हमारे को दूसरा क्या मिलेगा जो हमने पैसा दिया था वह बापिस मिलेगा तो दूसरा एकंट आ जो हमारे पास हारा है उसको debit जो जा रहा है और गिश के लिच oke क्यूंकि जब हम ड़ा बापिस करें तो हमारे को पैसा हो बापिस कर हिंगी तो entry बढ़ हमारे पास cash account debit to purchase return account या हम परचेज रिटर्ण के जगा रिटर्ण आउडवार्ड भी कर लिख सकते हुँ तो यह हमारे पास एंट्री बन गई यह फॉर नंबर ट्रंजेक्शन होगी कम्प्लेट अब फिप्त नंबर पर हमारे पास क्या ट्रंजेक्शन आ सकती है इसी कहीं हम बनाते आगे आपको आया गुर्स है रिटर्ण तू मोहन मोहन को हमने समान बापिस किया 4000 रुपीज का और जब हम एंट्री करेंगे तो 4000 जो हैं डेविट में आएगा एंड 4000 रिक आएगा क्रेडिट में अब आ गया के गुड्स रिटर्ण तू मोहन तो यहां अपने कह था गुड्स रिटर्ण अभी यहां पर नाम दिया हुआ है तो जब नाम दिया है तो इसका मत्रवी जो रिसीव करने वाला है वो कौन है मोहन ठीक है तो अब हम क्या करेंगे अब हम जो है हमने मोहन से क्या किया था असमान उधार क्रिदा था तो इसमें एक एक एकाउंट हुआ ही आएगा परचेज रिटर्ण तो हम दिखने है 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 तो पर चेज हैं हो वह खुर्ण कर रहे हैं तो फूट को वसके पर्सुनल के जब हम você तो इसको क्या करेंगे हम डैबिट तो यह हमारी बढ़ गई एंट्री आप में इसको कैसे लिखेंगे हम लिखेंगे मोहन एकाउंट डैबिट तो परचेज रिटर्न अगाउंट और एम और दिखेंगे हम 4000 रुपीज एंड 4000 रुपीज यह बढ़ गी हमारी जो है एंट्री तो कितिनी हमने ट्रांजेक्शन कर ली हमने कर ली पांच ट्रांजेक्शन अब हम देखते हैं ट्रांजेक्शन नमबर 6 अब 6 में क्या हो जाएगा कि हम जो हैं गूड्स की जग लेना आ हम आजायेगा जैसे घ्रीज दिख सकते यह निदी टो हमने मशिंदिरी हें मशिंदरी जिए हैं एक्जाम्पल ले लिया 40,000 की मशिन्री खृती तो पहले हमने स्टार्ट की थी गुड से अब यहां पर गुड नहीं आ कि आगी मशिन्री तो जब मशिन्री को हमने खृता तो इसमें कॉन-कॉन स्टाउंट आएंगे एक आजाएगा मशिन्री अकाउंट आट गे कि इन जो सैकेंड है वो आपके पास आट है कि जब खृत हुआ है तो आपको फ़रोल्ष यहां पर यह नि दिया में लिया कि各ड लिया तो जब नहीं तो इसका मतलब ये ने दिन हुआ है हमारा कैस में एक आजाएगा हमारा कैस अकाउंट एक जाएगा कैस एक मुशनिद्री और सब्सक्राइब कैसे दुन नों अरियल अकाउंट है दुनों A haceriled तो Aigner's का利י का क्याimaan अरहा है अगर आ रही है debit जा रही है credit तो हमारे पास आके रही है हमने machinery खृदी तो हमारे पास क्या रही है machinery तो machinery को हम कर देंगे debit और cash sellers यह जा रहा है तो cash को कर देंगे हम credit तो यहहां पर entry बनलगी machinery account debit to cash account और एमांट हम लिख देंगे 40,000 and 40,000 तो आपने मेरे साथ साथ लिखते चलना है फिर जो एंट्री आपकी कॉलेज में भी काम आएगे हम सारी की सारी ट्रांजक्शन को स्वार्व करेंगे अब हमारे पास सैवंथ नंबर पे जो ट्रांजक्शन है वो क्या हो सकती है वो हो सकत प्रोम गोपाल अब यहां पर आगया फ्रोम गोपाल और रुपीज हो गया जैसे 30,000 अब 30,000 की हमने गोपाल से मशिंदिरी खरी दी तो इसका मतलब यह जो ट्रांजक्शन हुई है यह हमारी उधार हुई है आपको मैंने पहले बतारा है जब नाम दिया हो और नाम के साथ कैश का जो है कैश अगर नहीं दिया हुआ हो तो वह होता है ट्रांजक्शन हमारी उधार क्रेडिट में तो जब उधार होई होगी तो इसमें हमारे पास एक आजाएगा मिशिंद्री अकाउंट एयनड सेकिन हमारे पास आ आ जाएगा जब उधार कृता है तो यह हमारे पास आ जैंगे तो उन्हींद्री को किया दिये चाहेगा डियाखतें के। है debit what comes in credit what goes out आ रहा है तो debit जा रहा है जब हम machinery ख्रीद रहे हैं तो machinery हमारे पास आ रही है तो machinery को क्या कर दिये जाएगा debit अब हम देखते हैं गौपाल गौपाल का है natural personal account तो personal account के रूल होते है debit the receiver credit the giver अब जो गौपाल है वो receive कर रहा है कि दे रहा है हम उस्यम्चिंद्री ख्रीद रहे हैं तो वो दे रहा है तो इसको देखते हैं credit क्योंकि यह giver है तो यहां अपर एंट्री क्या बढ़ गई हमारे पास एंट्री बढ़ एंट्री मिशिंद्री एकाउंट debit टू को पाल एकाउंट और एमाउंट आजाएगा 30,000 रुपीज और 30,000 रुपीज तो मैंने कितिम ट्राजेक्शन समझ ली साथ अगर आपको मिशिंद्री के जाएगा फनीच आता है तो बास यहां फनीचर टू कैश और यहां पर भी आपने फनीचर टू को पाल करना था ठीक है तो यह आपको ब मशिंद्री जो है रिटर्न कर दी एसा हो सकते हैं मशिंद्री रिٹर्न कि Șीन हमने बाफिस कर दी और कितने की बाफिस की जैसे हम ने 40 की खरीदी थी उसका एक पार्ट खराब हो गया और जिसकी बैली ठी 10,000 रुपीज की वो हमने बाफिस कर दी टेंथ हो जाने की बापिस कर ले ठीक है जब हम मशिन्दिरी को बापिस करेंगे तो हमारे पास एक तो आएगा मशिन्दिरी अकाउंट और दूसरा हमारे पास आजाएगा कैस अकाउंट ठीक है अब क्यों आएगा कैस अकाउंट जब हम मशिन्द्री को बापिस करेंगे तो हमारे पास cash आएगा, अब दुन्नों आपको मैंने वोला कि मशिन्द्री अकाउंट भी और cash अकाउंट भी, दुन्नों क्या हैं, ये आपकी assets है, तो assets जो आ रही है और debit जो जा रही है credit, जब हम बापिस करेंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, cash, तो cash अकाउंट को हम कर देंगे debit, और जाएगी क्या मशिन्द्री, तो मशिन्द्री को क्या कर देंगा, credit, तो इसमें कैंट्री बन गी, इसमें बन गी हमारे पास cash, account, debit to machinery account, तो आपको ये बता दिया, जब हम मशिन्द्री को return करते हैं, और यहाँ पर बता दिया कि जब goods को return करते हैं, तो हम किस का इस्तेमाल करते हैं, purchase return का, तो आपको मैंने बोला कि जब goods का नाम ना दिया हो, तो अगर purchase किया तो purchase account, sales किया तो sales account, purchase return किया तो purchase return account, लेकिन यहाँ पर क्या चलेंगे वो नाम चलेंगे ठीक है जैसे हमने मशीन दर्व बापिस की तो मिशीन दरी आएगा ठीक है और 1-2 ऐगा तो कैश हमारे को मिलेगा तो कैश एक एकौंड एपि टो मशीन री ओजाएगा आप हम कर सकते हैं 9 number पे entry, तो 9 number पे हमारे पास का entry हो सकती है, इसी को हम करते हैं जैसे machinery, return to gopal, इससे मने गोपाल को machinery वापिस कर दी, उससे कितने की नहीं थी 30 की, 30 की 30,000 रुपेज की हमने वापिस कर दी, क्योंकि यो totally क्या थी खराब थी, machinery अच्छी थी तो मैंने वापिस कर दी, तो इसमें भी दो account आएंगे, एक आजाएगा machinery, account, and दूसरा आजाएगा गोपाल अकाउंट, तो machinery कौन सा account है, real, and gopal कौन सा account है, personal, अब हम rule लगाएंगे, machinery, real account के के rule होते हैं, debit what comes in, credit what goes out, आ रहा है, debit जा रहा है, credit, अब machinery, जब हम बापिस करेंगे, तो machinery जा रही है, business से, तो क्या करेंगे, इसको credit, machinery हो जाएगी, credit, गोपाल, account, debit to machine लेकव, और amount कितना आ जाएगा, 30,000 रुपीज, और 30,000 रुपीज, तो आज के इस पार्ट में, बस इतना ही हम मिलते हैं, छीए ने स्पार्ट मिल, तक य।